नमस्कार, j kitchen point में आप सभी का स्वागत है एक बार फिर से। आज की हमारी रेसिपी है instant Frothy coffee, यानी झाग वाली कॉफ़ी। इसको बनाना बेहद आसान है, बहुत अच्छी बनती है ये, और इसके लिए हमें ज़्यादा चीज़ों की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। आइए देखते हैं। कॉफ़ी पाउडर है हमारे पास, चीनी ले ली मैंने, दूध ले लिया, बस यही हमें चाहिए। गैस ऑन कर देते हैं। उसके बाद हम हम एक पैन में दूध डालेंगे और दूध हमें अच्छा गर्म चाहिए। दूध आप कोई सा भी ले सकते हैं, तो इसमें दूध में अच्छी तरह से बॉईल आना चाहिए, हमारी कॉफ़ी अच्छी बनेगी। तो शुरू करते हैं। एक मैंने गिलास ले लिया, उसके अंदर एक चम्मच मैंने कॉफ़ी पाउडर लिया, एक चम्मच ही मैंने चीनी लिया। आप अपनी पसंद के अनुसार चीनी और कॉफ़ी पाउडर वो आप घटा सकते हैं, बढ़ा सकते हैं। अब मैंने एक चम्मच, जस्ट एक चम्मच मैंने पानी डाला है उसको जस्ट मॉइस्ट करने के लिए, कॉफ़ी पाउडर के मॉइस्ट करने के लिए। तो अब उसको हम थोड़ा सा वो करेंगे, विस्क करेंगे थोड़ा सा। अब आप देख सकते हैं इससे उसे कॉफ़ी का जो कलर है वो चेंज हो गया। तो अब हम क्या करेंगे, विस्क और करेंगे थोड़ा सा, और कलर इसका कॉफ़ी का चेंज, काफ़ी कलर इसका चेंज हो गया है। आप देख सकते हैं, मैं आपको चम्मच से भी दिखाती हूँ। ये देखिए कलर कॉफ़ी का बहुत अच्छा आ गया। और अब हम इसके अंदर दूध डालेंगे गर्म। तो मैंने गिलास में ये देखिए दूध डालूँगी। दूध जब मैं डालूँगी थोड़ा सा मैं गिलास को कम रखूँगी, इसमें दूध कम रखूँगी, क्योंकि अब मैंने फ्रॉथ में बनाऊँगी विस्कर की मदद से, उसके लिए भी हमें स्पेस चाहिए। अब आप देखेंगे मैंने विस्कर ले लिए, इसमें फटाफट फ्रॉथ बनेगा। जितना हम उसको फ्रॉथ बनाएंगे उतनी कॉफ़ी हमारी टेस्टी लगे और देखने में भी अच्छी लगती है। अब आप देख सकते हैं विस्कर का कमाल, इसे फटाफट हमारा फ्रॉथ तैयार हो रहा है कॉफ़ी के लिए। तो जितना आपको फ्रॉथ चाहिए आप बना सकते हैं। देखिए गिलास पूरा मेरा भर गया लगभग। मैं एक बार इसको फिर से वो करूँगी, विस्कर की मदद से थोड़ा सा मैं और फ्रॉथ बनाऊँगी ताकि अच्छी तरह से बन जाए कॉफ़ी में फ्रॉथ। तो ये वैसी ही कॉफ़ी टेस्टी बनेगी जैसे आप मशीन से बनाते हैं, फ्रॉथ वाली कॉफ़ी जैसे बनाते हैं वैसी ही आपको टेस्टी लगे कॉफ़ी, देखने में अच्छी लगी। देखिए हमारा गिलास भर गया है। अच्छी तरह से आप चम्मच के मैं आपको दिखाती हूँ, ये देख लिया, देख लिया। अब हम इसको सर्व करेंगे। मैंने इसको एक कप में डाल लिया और वो जो बाकी उसके बचा था फ्रॉथ वो भी मैंने डाल लिया। आप देख सकते हैं कितना फ्रॉथ बन गया इसमें, अच्छी कॉफ़ी बनी हमारी। अब हम मैं थोड़ा सा इस कॉफ़ी के ऊपर मतलब इसको गार्निश करने के लिए थोड़ा सा मैं कॉफ़ी पाउडर स्प्रिंकल कर दूँगी, इसमें थोड़ा डाल दूँगी। ये देखने में भी सुंदर लग रही है, कितना इसमें ज़बरदस्त फ्रॉथ आ गया है कॉफ़ी में। तो अब हम सर्व करें, हमारी कॉफ़ी तैयार है। अगर ये रेसिपी मेरी पसंद आए तो आप इसे लाइक शेयर कीजिए। फिर मिलेंगे अगले एपिसोड में नई रेसिपी के साथ। Thank you very much.